Hello and welcome back. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना पहला प्रैक्टिकल और हम बनाएंगे पहला EC2 instance. Right now I am on my AWS console. अब मुझे बनाना है EC2 instance, सो मैं जाऊंगा EC2 instance. Search करने से पहला ही मैसेज आ जाएगा, पहला ही ऑप्शन आ जाएगा EC2। अब यहाँ पे मुझे ये सब डिटेल दिखाई दे रही है। You will get idea about all this, step by step हम देखेंगे। अभी मेरा कोई भी इंस्टेंस रनिंग स्टेट में नहीं है क्योंकि ऑब्वियसली ये मेरा पहला EC2 instance मैं क्रिएट कर रहा हूँ। मुझे इंस्टेंस बनाना है मुंबई में, so if you look at this, here I have Mumbai. अगर आपको किसी भी रीजन में बनाना है तो आपको वो रीजन यहाँ से सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा लॉन्च EC2 instance. हम लोग बना रहे हैं Windows instance. Here I have to provide name, तो मैं करूँगा माय फर्स्ट विन सर्वर। अब जब आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा एप्लीकेशन एंड ओएस इमेजेस। आप जो सर्वर बनाना चाहते हो उसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए, तो यहाँ पे हम ट्रेडिशनल सिस्टम नहीं यूज़ करेंगे कि जैसे नॉर्मल कंप्यूटर में हम क्या करते हैं, पहले हमने कंप्यूटर परचेस किया, उसके बाद आईजो इमेज डाउनलोड करना पड़ता है। अगर आपको विंडोज़ का करना है तो माइक्रोसॉफ्ट की साइट पे जाके डाउनलोड कर सकते हो, लिनक्स का करना है तो लिनक्स की साइट पे डाउनलोड करोगे, फिर उसका बूटेबल, अ, पेन ड्राइव बनाओगे, देन उसके बाद हम उस पेन ड्राइव से इंस्टॉलेशन स्टार्ट करेंगे। ये काफ़ी लेंथी प्रोसेस है। यहाँ पे हमें प्री डिफाइंड टेम्पलेट मिलता है और उस प्री डिफाइंड टेम्पलेट को हम सिलेक्ट करके ऑपरेटिंग सिस्टम और एप्लीकेशन डाल सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे विंडोज़ डालना है तो मैं यहाँ पे जाऊँगा ब्राउज मोर AMI। मुझे इंस्टॉल करना है विंडोज़ सर्वर ट्वेंटी और टू ज़ीरो वन नाइन, तो मैं ये देखिए यहाँ पे सब आ रहा है। हम लिनक्स भी बनाएंगे नेक्स्ट वीडियो में, पर यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ माइक्रोसॉफ्ट सर्वर, ये 2022 है, मैं ये सिलेक्ट कर रहा हूँ विंडोज सर्वर 2009 बेस। जब भी आप कर सिलेक्ट कर रहे हो तब आपको ध्यान में रखना है कि देखिए यहाँ पे फ्री टीयर एलिजिबल सिलेक्ट होना चाहिए। कई सारी AMI में फ्री टीयर एलिजिबल नहीं होगा, अगर आपने वो सिलेक्ट कर लिया देन आपको चार्जेस लगेंगे, जैसे कि यहाँ पे नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ और सीक्वल सर्वर भी इंस्टॉल हो रहा है, ये फ्री नहीं है, तो प्लीज़ वो यूज़ मत करिएगा। अभी मैं ये यूज़ कर रहा हूँ विंडोज़ सर्वर 2019।
with base image. जब भी आप सिलेक्ट करें तब ध्यान रखिएगा, अगर आप कोर सिलेक्ट कर लोगे कोर बेस तो क्या होगा, विंडोज़ कोर मिलेगा और उसमें ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस फैसिलिटी नहीं है, then you will be in trouble. तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ विंडोज़ सर्वर 2019 बेस इमेज। AMI के बारे में हम प्रॉपर बात करेंगे, मैं पूरा आपको डिटेल में समझाऊंगा बट इन अपकमिंग वीडियो। अभी मेरा एम यही है कि हम एक EC2 instance बना ले तो आपको पूरा एक सिस्टम किस तरह से काम करता है वो आइडिया मिल जाए। तो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम वाला जुगाड़ हो चुका है, हमें मिलेगा विंडोज सर्वर 2019 इंग्लिश फुल बेस इमेज। अब यहाँ पे हमें मिलता है कॉन्फ़िगरेशन ऑप्शन। जैसे अगर आप लैपटॉप लेने मार्केट में जाओगे तो सबसे पहले वो पूछेगा भैया कौन सा लेना है, I three, I five, right. तो यहाँ पे भी आप अपनी जो भी इंस्टेंस का कॉन्फ़िगरेशन चाहिए वो चूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ तो एक CPU मिलेगा, zero point five G B RAM मिलेगी। यहाँ पे आपको मैक्सिमम भी मिलेगा, जैसे इसमें 36 वर्चुअल CPU और 60 जी बी रैम मिलता है। जितना ज़्यादा कॉन्फ़िगरेशन उस हिसाब से पैसे, जिस काम की रिक्वायरमेंट है उस काम टाइप से आप इंस्टेंस सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आपको कंप्यूट की रिक्वायरमेंट है तो अलग है, रैम की रिक्वायरमेंट है तो अलग है। डिटेल में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। पर जब हम यहाँ पे प्रैक्टिकल कर रहे हैं, जब कभी भी हमें EC2 बनाना है तो हम सिलेक्ट करेंगे T2 माइक्रो। क्यों T2 माइक्रो सिलेक्ट करेंगे? क्योंकि T2 माइक्रो जो है वो एक्चुअली फ्री है। Look at this, it is free tier eligible, right. तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे T2 माइक्रो। इसके लिए हमें कोई पेमेंट नहीं करना है। एक साल तक हम फ्री में यूज़ कर सकते हैं, मंथली 750 आवर्स तक। अब इसके बारे में डिटेल वीडियोस तो है ही। अब हम बात करते हैं की पेयर की। अब देखिए आपका EC2 instance जो है वो हम बना रहे हैं AWS data center में। अब वहाँ पे मैं भी बना रहा हूँ, आप भी बना रहे होगे, कितने लोग बना रहे होगे, it is one kind of public cloud. तो मेरा EC2 instance है वो मैं ही एक्सेस कर पाऊंगा, आप नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि मेरा जो EC2 instance है उसका एक बनेगा की पेयर, और ये की पेयर जो है वो मैं ही यूज़ करूँगा। लाइक जो इंस्टेंस बनेगा उसका की पेयर मेरे पास है तो मैं ही यूज़ कर पाऊंगा। It is like you know आपका बैंक में लॉकर है पर और कोई नहीं खोल पाएगा। क्यों? क्योंकि आपके बैंक की लॉकर की चाबी आपके पास है। वैसे ही की पेयर जो है वो हमारी चाबी है जो हमारे पास ही रहेगी। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे क्लिक करके करूँगा क्रिएट न्यू की पेयर। अब आपके पास अगर एक की पेयर है तो आप मल्टीपल EC2 instance access कर सकते हो, राइट। बनाना पहली बार ही है, पर अभी हम पहली बार कर रहे हैं, ऐसे ही बना रहे हैं कि चलो ये की पेयर हमारा है जिसको हम यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैं नाम दे रहा हूँ माई विन सर्वर की पेयर।
और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे आर एस ए। अगर आप लिनक्स यूज़ करते हो या लिनक्स इंस्टेंस बनाते हो तो उसमें एक E D two double five one nine करके भी आता है, which is better than R S A and faster than R S A as well. But अभी हमें उसका यूज़ नहीं करना है, हम जब लिनक्स बनाएंगे तब बात इसके बारे में बात करेंगे। एंड देन वी हैव ये जो फाइल बनेगी, जो हमारी की रहेगी, उसका एक्सटेंशन क्या रखना है, पेम और पी पी के। नाउ पेम रखेंगे हम, पी पी, पी पी के कब रखना है उसके बारे में भी मैं बात करूंगा। यहाँ पे मैंने क्लिक किया क्रिएट की पेयर, और ये की पेयर उन्होंने मुझे दे दी, मैं ये डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर में रखूंगा। इसको किसी दूसरी जगह पे स्टोर मत करिए, इसको सिर्फ डाउनलोड फोल्डर में ही स्टोर करिएगा। I am going to click on save. और एक बात याद रखना है कि अगर ये की पेयर आपकी कंप्यूटर में से डिलीट हो गई तो फिर आपको प्रॉब्लम होगा, क्योंकि फिर आपको अगर EC2 instance को एक्सेस करना है तो आपके पास की नहीं है। इसको, इस प्रॉब्लम का भी मैं एक सॉल्यूशन आपको देता हूं जो हम बाद में देखेंगे। अभी की मेरे पास आ गई है, मैं ही इस की पेयर से इस EC2 instance को एक्सेस करूंगा। Then we have networking setting. Networking setting के बारे में हम पूरा बात करेंगे, पर अभी हमें क्या करना है, as you know that in AWS in Mumbai we have 3 data center, AP South 1A, 1B, 1C. अब मुझे अपना इंस्टेंस कहाँ पे रखना है, मैं वो यहाँ से सिलेक्ट करूंगा। जैसे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ AP South 1A, it means मेरा इंस्टेंस जो है वो AP South 1A में बनेगा। Then we have auto assign public IP. अब देखिए मेरा EC2 instance जो है वो है मुंबई में, मैं ये एक्सेस कर रहा हूँ गुजरात से। तो ऑब्वियसली अगर मुझे उस सर्वर को जो मैं अभी बना रहा हूँ उसको एक्सेस करना है तो मैं इंटरनेट से एक्सेस करूँगा, और जब मुझे इंटरनेट से एक्सेस करना है तो how I can identify that ये मेरा इंस्टेंस है, तो उसके लिए हम अपने इंस्टेंस को पब्लिक आईपी देते हैं। अभी मैं इनेबल रख रहा हूँ, पूरा डिटेल में अपकमिंग वीडियो में बात करेंगे, don't worry about this right now, just follow the steps. Then we have security group. Security group जो है वो क्या करता है, वो हमारे EC2 instance में जो भी इनबाउंड ट्रैफिक आता है और जो आउटबाउंड ट्रैफिक जाता है, इनकमिंग एंड आउटबाउंड ट्रैफिक को कंट्रोल करता है। अब ये जो मेरा EC2 instance है उसको मैं रिमोटली एक्सेस करूंगा, तो एक RDP remote desktop protocol enable होना ज़रूरी है कि जिससे आप इस पर्टिकुलर EC2 instance को एक्सेस कर पाओ। अगर विंडोज़ है तो RDP है, अगर लिनक्स है तो SSH है। ये रूल ऑटोमेटिकली वो लोग अलाउड कर रहे हैं, जिसे हमें कुछ ऐड करना ना पड़े। सिक्योरिटी ग्रुप के बारे में भी वीडियो है जो आप देखोगे जब आप आगे जाओगे। अभी I am not going to touch anything over here. Then यहाँ पे आ जाएगा स्टोरेज।
अब मेरा जो विंडोज़ है वो उनको डालना तो पड़ेगा, तो जैसे ही आप कंप्यूटर लेते हो तो हार्ड डिस्क में डालते हो, तो ये लोग हमें thirty G B S S D यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट मिलता है जब आप विंडोज़ इंस्टेंस बनाओ। जब आप लिनक्स इंस्टेंस बनाओ तो एट जी बी मिलता है। अगर आपको ऐड करना है तो आप कर सकते हो, बट अभी जस्ट टेस्टिंग कर रहे हैं तो थर्टी जी बी के साथ मैं ओके हूँ। And then we have advance options as well, कई सारे, पर अभी हम कुछ टच नहीं कर रहे हैं। मुझे जो भी डालना था वो मैंने डाल दिया है। अब कितने ई सी टू इंस्टेंस मुझे चाहिए, सपोज मैं बोलूँगा पाँच, तो एक साथ पाँच बन जाएंगे, पर सबका कॉन्फ़िगरेशन सेम होगा और सभी इंस्टेंस जो है वो ए पी साउथ वन में ही बनेंगे, वन ए में ही बनेंगे। अगर अलग-अलग चेंज करना है तो आप अलग से बना लो, अदरवाइज कितने इंस्टेंस बनाने हैं वो नंबर आप यहाँ से दे सकते हो। We are testing this, so मैं एक ही दे रहा हूँ। Let me click on launch instance. अब मेरा इंस्टेंस जो है बन रहा है, बन भी जाएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम भी इंस्टॉल हो जाएगी और रेडी होके मुझे मिल जाएगा। मैं जब क्लिक करूंगा व्यू ऑल इंस्टेंस, सो मुझे यहाँ मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे आ रहा है पेंडिंग, तो it will take some time to create your instance. यहाँ पे ऑटोमेटिकली स्टेटस आ जाएगा रनिंग। एक पुराना इंस्टेंस है जो मैंने बनाया था फॉर, uh, डिफरेंट प्रैक्टिकल, तो वो तो डिलीट कर दिया है, पर हमने जो बनाया अभी ये पर्टिकुलर इंस्टेंस है। जब आप इसको सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे इंस्टेंस आईडी आएगी। Whenever you create any server उनको एक यूनिक इंस्टेंस आईडी मिल जाएगा। इसका यूज़ हम ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में करेंगे, अभी नहीं। ये जो है पब्लिक आईपी है, ये पब्लिक आईपी से मैं अपने ई सी टू इंस्टेंस को एक्सेस करूंगा। कोई भी ई सी टू इंस्टेंस आप बनाते हो तो पब्लिक आईपी आपको देना है, नहीं देना है, आप इनेबल कर लो। पब्लिक आईपी से ही हम इस ई सी टू इंस्टेंस को एक्सेस करेंगे। एक दूसरा है private IP, which is for internal communication between EC2 instance. Private IP address compulsory होता है, पब्लिक आईपी आपको देना है या नहीं देना है वो आप डिसाइड कर सकते हो कैसे, अपकमिंग वीडियो। इंस्टेंस स्टेटस अभी रनिंग हो चुका है तो मैं उसको एक्सेस कर पाऊंगा। अगर मुझे आईपी से नहीं करना है तो मैं ये नाम भी एक्सेस करूंगा, which is known as DNS name, उसे भी एक्सेस कर पाऊंगा। टी टू माइक्रो हमारा इंस्टेंस है और विंडोज़ है, ये ए वाई आई डी हमने यूज़ किया था और ये जो की पेयर है उस की पेयर से इस पर्टिकुलर इंस्टेंस को मैं एक्सेस कर पाऊंगा। तो अभी मैं यहाँ से रिफ्रेश करता हूँ, देखिए स्टेटस चेक अभी भी इनिशियलाइज आ रहा है। ये स्टेटस चेक भी ज़रूरी है कि वहाँ पे आ जाए टू बाई टू।
देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा स्टेटस चेक, से सिस्टम स्टेटस चेक। जिस पर्टिकुलर फिजिकल डिवाइस पे ये सर्वर बन रहा है उसका भी स्टेटस मिलेगा हमें, और ये जो इंस्टेंस है उसका भी स्टेटस मिलेगा। अब वो वेरीफाई करेगा इंटरनली, अगर दोनों स्टेटस पास हो गया तो हमें यहाँ पे टू स्लैश टू पास मिलेगा। अगर ये टू स्लैश टू पास मिलता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम अपने EC2 instance को एक्सेस कर सकते हैं। तो अभी yes I got it two by two check passed, almost two to three minute में मेरा इंस्टेंस रेडी हो गया। अब मुझे एक्सेस करना है तो मैं क्या करूँगा, सिलेक्ट करके क्लिक ऑन कनेक्ट। देखिए यहाँ पे आरडीपी, ये सेशन मैनेजर, EC2 serial console सब के बारे में बात करेंगे। अभी आरडीपी क्लाइंट, और देखिए यहाँ पे ऑप्शन है download remote desktop file. Now I am going to download this, done. और जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली उस पर्टिकुलर इंस्टेंस से कनेक्ट करने के लिए जाएगा। नाउ ये पब्लिक आईपी पे कनेक्ट करता है, अगर विंडोज है तो एडमिनिस्ट्रेटर यूजर नेम ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अभी हो गया पासवर्ड। अब ये जो पासवर्ड है वो मुझे जनरेट करना पड़ेगा। कैसे? देखिए यहाँ पे ऑप्शन है password and I am going to click on get password. उन्होंने बोला upload your private key file, हमने ऑलरेडी डाउनलोड कर दी थी, तो I am going to click upload private file. ये my win server and decrypt. See here I have password. I am going to copy this and here I am going to paste this, right? Control V, pasted. Look at this, it is the same as we have over here, and then I am going to click on OK. Now I will get access of my EC2 instance. Yes, तो अभी मुझे मेरा EC2 instance का एक्सेस मिलेगा। अब कैसा हो गया, इंस्टेंस मैंने बनाया कहाँ पे है, मुंबई में AWS के डेटा सेंटर में, पर मुझे रिमोट स्क्रीन यहाँ पे मिल गया। It is same like my Windows screen. अब मैं मेरा कीबोर्ड माउस यूज करके जो भी एप्लीकेशन इस पर्टिकुलर EC2 instance में डालनी है वो मैं डाल सकता हूँ, क्योंकि मैंने उस पर्टिकुलर सर्वर को रिमोटली अपने यहाँ अपने ऑफिस में एक्सेस कर लिया है। तो यहाँ पे मुझे विंडोज इंस्टेंस मिला है। It will take some time, but yes I am going to get same screen as I have physically in front of me. तो ये मेरा विंडोज इंस्टेंस जो है वो हो गया। अब देखिए यहाँ पे एक मैटर है कि मुझे हर बार जब इस EC2 instance को एक्सेस करना है तब मैं हर बार पासवर्ड जनरेट करूंगा या, क्योंकि सपोज अगर आपके पास ये की गुम हो गई, देखिए जैसे ही आप यहाँ पे अब आरडीपी क्लाइंट में जाके फिर से अगर आप कनेक्ट करने जाओगे right. It is asking password. Now फिर से आपको जाना पड़ेगा गेट पासवर्ड, फिर अपलोड प्राइवेट की, फिर ये फाइल दे दो, डिक्रिप्ट पासवर्ड, फिर ये पासवर्ड मिला, राइट, फिर यहाँ पे डालोगे तो आपको प्रॉब्लम क्या आएगा कि हर बार ये फाइल लेनी पड़ेगी। सपोज ये फाइल गायब हो गई तो, तो हम क्या करते हैं, देखिए हमने पहली बार लॉगिन तो कर लिया, अब जैसे ही हमने लॉगिन कर लिया है, राइट, हम क्या करेंगे यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड चेंज कर लेंगे। तो मैं कहाँ पे जा रहा हूँ, सर्वर मैनेजर। सर्वर मैनेजर एक यूटिलिटी है विंडोज़ की, जहाँ से आप एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड जो है वो चेंज कर सकते हो। ये काफ़ी स्लो रहेगा क्योंकि हमने फ्री इंस्टेंस बनाया है तो उसका कॉन्फ़िगरेशन इतना बहुत ज़्यादा नहीं होता है, तो थोड़ा धीरे चलना पड़ेगा। अब यहाँ से आप जाओ टूल्स में, यहाँ पे मिलेगा आपको कंप्यूटर मैनेजमेंट, और हम एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड जो है वो भी बदल दे रहे हैं, राइट। इससे क्या होगा, हर बार हमें पासवर्ड वो जो है उसको फाइल देना और फिर जनरेट करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन है local users and group, users, here it is administrator, set password, complex password देना पड़ेगा, capital numbers. So I am going to set up this. I have like Indian at the rate one two three, I capital, I just configure this password for administrator, right. हो गया, हो गया। अब I am going to close this, right. अगर अब मुझे एक्सेस करना है EC2 instance, तो ये RDP file भी ज़रूरत नहीं है, कुछ ज़रूरत नहीं है। जैसे अगर आपके पास कुछ नहीं है, ज़रूरत एक ही चीज़ की है, IP की। तो मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे ये जो है IP कॉपी कर लूँ, राइट। अब मैं क्या करूँगा, अपने कंप्यूटर में जाके लिखूँगा C M, uh, sorry, uh, Windows R, so like run, okay. फिर यहाँ पे लिखूँगा M S T S C, Microsoft Terminal Service Client, okay. Now it will ask me for IP, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया IP, connect, asking for user name, मैं डाल दूंगा एडमिनिस्ट्रेटर, एंड पासवर्ड जो है, अब हमारा पासवर्ड Indian at the rate one two three है क्योंकि मैंने चेंज कर दिया था। अब मैं करूंगा okay, yes, now I am able to access my EC2 instance from anywhere, right. So this is how आप एक्सेस करके कॉन्फ़िगर कर सकते हो। कॉन्फ़िगरेशन पार्ट भी हम आगे अपकमिंग वीडियो में देखेंगे। अब जैसे ही आपका EC2 instance अभी रेडी है, पर अभी आपको यूज़ नहीं करना है, जैसे अभी मुझे अपने EC2 instance में कुछ यूज़ नहीं करना है, अगर ये चालू रहेगा तो you are going to pay for this. तो आप क्या कर सकते हो, देखिए यहाँ पे आप स्टॉप कर सकते हो। कभी-कभी हम एप्लीकेशन डालते हैं तो रीबूट करना पड़ता है, प्रॉब्लम आता है तो रीबूट करना पड़ता है, तो आप रीबूट भी कर सकते हो।
कई सारी AMI पे वो और इंस्टेंस टाइप पे हाइबरनेट भी कर सकते हो, जैसे हम लैपटॉप में करते हैं, और आपको इसका यूज़ ही नहीं है। जैसे अभी मुझे यूज़ नहीं है, मेरा प्रैक्टिकल हो गया, मैंने डेमो भी आपको दिखा दिया, एवरीथिंग इज लाइक गुड, आपने समझ भी लिया, तो अभी मुझे वीडियो भी यहाँ, अ, समाप्त करना है, तो इन दिस केस ये यूजलेस है। तो मैं क्या करूँगा, मैं करूँगा टर्मिनेट इंस्टेंस। जैसे ही आप टर्मिनेट कर लोगे, डन एंड डस्टेड, अब आपको कोई चार्ज नहीं लगेगा। थोड़ी देर में यहाँ से इंस्टेंस जो है उसका टर्मिनेट स्टेट दिखाई देगा और थोड़ी देर के बाद फिर गायब हो जाएगा। याद रखिएगा, एक बार आपने टर्मिनेट कर दिया तो फिर आप उसको वापस नहीं ला पाओगे। तो ये एक सिंपल स्टेप था, how we can create Windows EC2 instance, how we can log into this instance. Next video में हम लिनक्स इंस्टेंस भी बनाएंगे। जितने ऑप्शंस बीच में आए जो अब हमने बनाया था उस सभी के बारे में डिटेल वीडियोस आपको मिलेगा जब आप नेक्स्ट करोगे तब। So don't worry about this, you know हम सब कुछ देखेंगे and you will become master for sure. Just follow us. Thank you very much. See you in the next video. Have a nice day. Goodbye.